Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu I A S. मैं हूं मुनेश कुमारी और सी सेट पेपर टू की टी फाइव सीरीज के अंदर आज का हमारा टॉपिक है पजल। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि पजल सी सेट के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, क्योंकि पजल के अंदर क्या है कि अगर हम एक बार पजल को सॉल्व कर लेते हैं तो उसके ऊपर आपके फोर टू फाइव क्वेश्चन एक ही पजल पे निकल आते हैं। तो देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे वो पजल जो टू थाउजेंड एटीन के अंदर आई थी और उसके ऊपर आपके सिक्स क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए थे। That means कि आपका फिफ्टीन मार्क्स की पजल है ये। और देखिए कि इस पजल को हम आज कैसे सोल्व करते हैं, ठीक है। वैसे तो कुछ बच्चे अलग अलग मेथड से पजल सॉल्व करते हैं, तो आज मैं आपको एक ईजी वे बता रही हूँ जिस तरह से आपको अपनी पजल को बहुत कम टाइम के अंदर और बिल्कुल एक्यूरेटली सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए क्या है हमारी पजल। कहता है A B C D are students. A B C D क्या है हमारे पास में, स्टूडेंट्स है। तो यहाँ पे क्या है, बच्चे के नेम गिवन है, ठीक है। मतलब जैसे भी आप पजल को पढ़ते हो वैसे उसको साथ साथ एनालाइज करते हुए जाना है कि कौन कौन से वेरिएबल्स हमारे आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि they are study in four different cities, means दूसरा वेरिएबल हमारे पास में क्या है, cities, P Q R S, not necessarily in that order. That means कि इस जिस ऑर्डर में दिए हुए हैं उसी ऑर्डर के अंदर नहीं है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि ये इसी ऑर्डर में हो। उसके बाद में क्या है, they are studying in science college. एक उसके बाद में क्या कह रहा है, उनके कॉलेज बता रहा है, साइंस कॉलेज, आर्ट्स कॉलेज, ठीक है, कॉमर्स कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, चार कॉलेजेस गिवन है उनके, ठीक है। Which are situated in four different states, और जो कॉलेजेस हैं वो अलग अलग स्टेट्स के अंदर है, which Gujarat, Rajasthan, Assam and Kerala. Clear है। तो हमें पता चल गया कि हमारे पास में फोर वेरिएबल पजल है। तो फोर वेरिएबल पजल अगर आप करते हो तो आप एक टेबल बना के करिए, ठीक है। जब आप टेबल के मेथड से फोर वेरिएबल पजल को करते हो तो बड़ी ही इजीली आपकी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे टेबल कैसे बनाने, पहले सबसे पहले हमने ये, क्या करना है कि एक टेबल बनाते हैं, तो उसके अंदर हम क्या रखते हैं, जो भी आपके पास में बच्चे वेरिएबल गिवन है। जैसे यहाँ पे हमें क्या गिवन था, नेम है, ठीक है, और क्या गिवन है हमारे पास में बच्चे, सिटी गिवन है, क्लियर। उसके बाद में क्या गिवन है आपके पास में बच्चे, कॉलेज गिवन है, ठीक है, और कॉलेज के बाद में क्या गिवन है आपके पास में, स्टेट गिवन है। That means कि हमारी जो टेबल है उसके अंदर आपको ये चारों वेरिएबल लेने हैं। अब इसके अंदर से एक वेरिएबल जो है उसको आप सीरियल वाइज लगा लीजिए, किसी मर्जी को लगा लीजिए। मोस्ट प्रोबेबली हम नाम को सीरियल वाइज लगा के चलते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं लाइक ए, B, C and D, ठीक है। अगर बच्चे बाकी जो वेरिएबल है लाइक सिटी है, अगर आप माइंड में रख सकते हो कि हाँ जी पी क्यू आर एस है, तो यहाँ पे आपको राइट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बट अगर आपको लगता है कि हाँ जी कुछ गलती होने के चांस है, चलो लिख ही लेते हैं, तो आप यहाँ पे राइट डाउन कर लीजिए। क्लियर? हाँ जी, समझ आ रहा है? मैं बिल्कुल ऐसे लेके चल रही हूँ कि आपको बिल्कुल कुछ नहीं आता, ठीक है, बिल्कुल जीरो लेवल से आपको समझा रही हूँ। उसके बाद में क्या कह रहा है, कॉलेज, तो यहाँ पे आप इसके कॉलेजेस मेंशन कर लीजिए, लाइक अपने पास में कौन से कॉलेज दिए हुए हैं बच्चे, साइंस है, ठीक है, उसके बाद में क्या है, आर्ट्स है, उसके बाद में आपके पास में बच्चे कॉमर्स है, ठीक है, और उसके बाद में है आपके पास में इंजीनियरिंग है, ठीक है। तो चार हमने कॉलेजेस ले लिए। उसके बाद में फोर स्टेट्स गिवन है, कौन कौन से स्टेट्स हैं आपके पास में, गुजरात है, ठीक है, राजस्थान है, आसाम है और केरला है, ठीक है। इस तरह से हम टेबल बना लेंगे। टेबल क्लियर है। उसके बाद में जो जो आपके पास में इंफॉर्मेशन गिवन है उन इंफॉर्मेशन को हम इस टेबल के अंदर सेट करते हुए चलेंगे। तो एक बार साफ साफ टेबल देख लेते हैं। ये मैंने साफ से आपको एक बार टेबल दे दी है। क्लियर? यही था हमारे पास में name, city, college, A B C D हमने यहाँ पे प्लेस कर लिए, P Q R S cities हैं, कॉलेजेस कौन से थे अपने, science, art, commerce and engineering, and बच्चे स्टेट कौन से थे आपके पास में, गुजरात, राजस्थान, असम एंड केरला। क्लियर है। उसके बाद में अब हम इसके आगे जो फर्दर इंफॉर्मेशन दे रखी है उनको रीड करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, D is studying in Assam. देखिए जैसे जैसे आपके पास में इंफॉर्मेशन गिवन है और उनको आप अपनी टेबल में डायरेक्टली प्लेस कर सकते हो तो उसको आप डायरेक्टली प्लेस कर दीजिए, ठीक है। अगर आप उसको डायरेक्टली प्लेस नहीं कर सकते तो आउटसाइड the table आप उसको साइड में नोट डाउन कर लीजिए, ताकि आपको दोबारा से स्टेटमेंट को रीड ना करना पड़े। जो आपने उसकी शॉर्ट फॉर्म साइड में लिख रखी है उसी को आप बाद में उस अपनी टेबल के अंदर प्लेस कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में क्या गिवन है, D is studying in Assam. तो यहाँ पे देखो डी यहाँ पे है, असम, असम क्या है, स्टेट था हमारा, तो यहाँ पे डी का हम क्या लिखेंगे बच्चे, आसाम। क्लियर है, आसाम हमारा आ चुका है, इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, डन। अब देखिए आगे क्या है, arts college is located in city S which is in Rajasthan. अब देखो इसमें बच्चे का नेम गिवन नहीं है तो हम अभी इस टेबल के अंदर इसको प्लेस नहीं करेंगे, बस जिस सीरियल वाइज में हमने टेबल बना रखे उस हिसाब से इसको हम साइड में नोट डाउन कर लेंगे। उसने जैसे कहा है कि आर्ट्स कॉलेज, हम हमने कॉलेज बाद में लिखा है, सिटी पहले लिखा है, तो हम पहले सिटी लिख लेंगे, क्या लिखेंगे, एस, ठीक है, आर्ट्स which is in Rajasthan, ठीक है। तो ये अपने पास में राजस्थान, ये हमने साइड में लिख लिया। अब हमें ये पता है कि तीनों की तीनों जो भी इंफॉर्मेशन गिवन है उसका कॉलेज, स्टेट और ब्रांच, ये सभी की सभी एक ही लाइन में आएंगी, एक ही रो के अंदर आपको प्लेस करनी है। क्लियर? ओके। उसके बाद में देखिए क्या गिवन है, A is studying in commerce college. A जो है वो कॉमर्स कॉलेज के अंदर पढ़ता है, तो ए का हमारे पास में यहाँ पे आ गया, किस में है ए? कॉमर्स कॉलेज में है। Done. B is studying in city Q. B कहाँ पे पढ़ रहा है? क्यू सिटी के अंदर रीड करता है, ठीक है। B studying science college is located in Kerala. जो साइंस कॉलेज है वो केरला के अंदर है। अभी ये भी अभी हमें नहीं पता कि हमने कहाँ प्लेस करना है, तो आप इसको भी साइड में लिख सकते हो। साइंस कॉलेज जो है वो कहाँ पे है बच्चे? केरला के अंदर है। क्लियर? हाँ जी। अब देखिए, अब यहाँ पे हमारे पास में क्या है, फोर रोज हैं। तो अब देखो ऐसी कोई रो जिसके अंदर हम इन तीनों को इकट्ठा प्लेस कर सकते हैं। देखो जो फर्स्ट है एक ए के साथ में यहाँ पे कॉमर्स है, आर्ट्स हम नहीं डाल सकते, यहाँ पे हमें एस चाहिए तो एस यहाँ पे नहीं आ सकता, ठीक है। और यहाँ पे बच्चे गिवन है आसाम और हमें क्या चाहिए, राजस्थान। तो यहाँ पे देखो जो सी वाली रो है आपकी, जो सी पर्सन है उसकी रो बिल्कुल हमारी ब्लैंक है, तो यहाँ पे हम इसको प्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको लिखा एस, ठीक है, आर्ट्स, क्लियर। और यहाँ पे आपके पास में क्या है, राजस्थान। अब देखो हमारे पास में जो जो भी हम राइट डाउन करते जा रहे हैं उसको वहां से आप कट करते चलो। देखो राजस्थान यहाँ पे आ गया, कॉमर्स और आपके पास में बच्चे आर्ट्स आ गया, क्यू एंड एस आ गया, ठीक है। अब हमारे पास में स्टेटमेंट क्या थी कि जो साइंस कॉलेज है that is located in Kerala, science college Kerala के अंदर है। अब यहाँ पे अगर मैं साइंस लिखती हूँ, कॉलेज के लिए अभी मेरे पास में सिर्फ दो प्लेस बचे, एक तो ये वाला प्लेस है बच्चे, एक ये वाला प्लेस है, ठीक है। अब उसने कहा है कि जो साइंस कॉलेज है वो तो केरला के अंदर है, अगर इस that means कि साइंस यहाँ तो आ नहीं सकता, क्योंकि अगर वो होता तो आसाम में होता। यहाँ पे दोनों के लिए स्पेस बचा हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि जो साइंस कॉलेज है वो कहाँ पे आपका केरला के अंदर है। डन, ओके। अब देखिए साइंस कॉलेज भी आ गया। अब यहाँ से देखिए हमारे पास में कौन सा कॉलेज रह गया, इंजीनियरिंग रह गया। तो इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे स्पेस रह गई है आपकी, तो यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा बच्चे, इंजीनियरिंग कॉलेज, ठीक है। और स्टेट में से क्या रह गया हमारे पास में, गुजरात रह गया है, तो गुजरात आपका यहाँ पे आ जाएगा।
ठीक है बच्चे। उसके बाद में देखिए सिटी, सिटी हमारे पास में रह गया एक पी और एक आर, बट यहाँ पे पी और आर से रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है, तो आप क्या लिखोगे, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप दोनों का यहाँ पे ऐसे प्लेस कर दीजिए कि यहाँ पे या तो पी आ सकता है या तो आर आ सकता है। This is not confirm कि यहाँ पे पी आएगा या फिर आर आएगा। क्लियर, आपकी पजल तैयार होगी। अब इस पजल के ऊपर बेस्ड आपके आगे फर्दर क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। अब उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। पहले देखो समझ आ गया सभी को अच्छे से। पहले मैंने क्या किया कि पहले एक टेबल बना लिया, ठीक है जी। After creation of the table हम क्या करेंगे कि एक किसी भी एक वेरिएबल को सीरियल वाइज मैंने नोट डाउन कर लिया, तो यहाँ पे हमने नेम को नोट डाउन कर लिया है, मोस्ट प्रोबेबली हम नेम को ही लेके चलते हैं, ठीक है। तो नेम हो गया। उसके बाद में जो हमारी टेबल है, तो जो इन्फॉर्मेशन आपके पास में गिवन है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी टेबल के अंदर उनको प्लेस करते हुए जाओगे, ठीक है। और जो इन्फॉर्मेशन हमारी टेबल के अंदर फिट नहीं होती उसको आप क्या करोगे, साइड में नोट डाउन कर लोगे। क्लियर है बच्चे? तो अब यहाँ पे हमने साइड में इसको जैसे इन दोनों इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन कर लिया था। अब बाद में हम देखेंगे कि ये जो इन्फॉर्मेशन है बाकी की इन्फॉर्मेशन को टेबल में ऐड करने के बाद में जहाँ पे स्पेस बच रही है, जहाँ पे ये एडजस्ट हो सकती है, उनको वहाँ पे हम एडजस्ट कर देंगे। ओके, क्लियर है? तो इस तरह से आप अपनी पजल को इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। बेटे ये जो पजल का सॉल्यूशन था ये मैंने यहाँ पे आपके पास में क्लियर दिया है, बिल्कुल साफ साफ हमारे पास में यहाँ पे है। देखिए क्या है, अब कह रहा है A is studying in, A कहाँ पे पढ़ता है, कौन से, अब यहाँ पे क्या है, सारे के सारे स्टेट्स हैं, ठीक है, और सिटी भी गिवन है। अब देखो ए को देखो, ए कहाँ पे पढ़ रहा है हमारा, ए राजस्थान में है, नहीं है, ए कहाँ पे, गुजरात में है, ठीक है। तो यहाँ पे राजस्थान आपका कैंसिल आउट हो गया, सिटी क्यों कैंसिल आउट हो गया, केरला कैंसिल आउट हो गया, क्या आ जाएगा, गुजरात आ जाएगा। बिल्कुल क्लियर है, ओके। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास में। नेक्स्ट कहता है science college is located in. अब साइंस कॉलेज देखिए, ये है आपका साइंस कॉलेज, कह रहा है कि ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो यहाँ पे बच्चे सिटी गिवन है, तो आप देखो कि कौन से सिटी में गिवन लोकेटेड है, ये क्यू के अंदर लोकेटेड है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, सिटी क्यू। क्लियर, ओके। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, C is studying in, C is studying in, C ये है आपका। अब ये कहाँ पे स्टडी करता है, देखो साइंस कॉलेज है इसका, नहीं इसका तो आर्ट्स कॉलेज है, that means कि ये आपका रॉन्ग हो गया, ठीक है। C is studying in Rajasthan, यहाँ पे देखो क्या है, C is studying in Rajasthan, ये बिल्कुल आपका करेक्ट हो गया। क्लियर। वैसे तो अगर आपका जैसे करेक्ट आंसर आ जाता है तो बाकियों को चेक करने की जरूरत नहीं है, फिर भी अभी मैं आपके लिए एक बार बता देती हूँ। देखो कह रहा गुजरात, गुजरात में नहीं है, गुजरात में क्या है, पी या फिर क्यू, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास में ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता था कि इन गुजरात the state, या फिर आप ये कह the state Gujarat, ठीक है जी, which city the person A is, the person A which is in college of commerce situated at Gujarat is in which city. तो आपके पास ऑप्शन आ सकती थी पी आर क्यू एस, तो हम क्या कहते हैं आइदर पी और आर। क्लियर, ओके। तो यहाँ पे अपने पास में देखो क्या आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, राजस्थान आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट कह रहा है which one of the following statement is correct. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहले आपके पास में D is not studying in city S. अब पहले डी के बारे में देखो, डी एस में नहीं स्टडी करता, तो देखो यहाँ पे डी पी या फिर आर में स्टडी करता है, कंफर्म है कि एस के अंदर स्टडी नहीं करता, तो यही स्टेटमेंट आपके पास में करेक्ट है। ठीक है, हाँ जी, बाकी देखने की जरूरत है, चलो देख लेते हैं। वैसे तो आपके पास में आंसर यहीं से आ गया, एग्जाम में आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि जब आपके पास में पजल बिल्कुल करेक्ट बनी हुई है तो उसके बेस पे ही आपको आंसर देना है, और यहाँ पे हम अपनी पजल को बना चुके हैं पहले। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आगे क्या है, A is studying in science college, A science college के अंदर स्टडी करता है, तो देखो ए कहाँ पे है आपका, कॉमर्स कॉलेज के अंदर स्टडी करता है, ये रॉन्ग है बच्चे। A studying in Kerala, A studying in Gujarat, not in Kerala, so this is again wrong. Engineering college is located in Gujarat, in Gujarat commerce college is located, so this is again wrong. Clear बच्चे? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, which one of the following statement is correct regarding engineering college. Engineering college की बात कर रहा है बच्चे, इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा है हमारा, ये है इंजीनियरिंग कॉलेज। क्लियर? अब देखो क्या कह रहा है, कहता है C is studying there, no, D is studying there, not C, तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। कहता है B is studying there, no, B is not studying there, ठीक है, तो ये भी आपके पास में क्या हो गया, हाँ जी, ये भी रॉन्ग हो गया आपका, ये भी रॉन्ग हो गया। उसके बाद में कहता है it is located in Gujarat, engineering college is located in Assam not in Gujarat, तो ये भी बच्चे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। कह रहा है D is studying in there, obviously in engineering college who is studying, D is studying, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, ये आपका करेक्ट हो गया। क्लियर? तो क्या आंसर आ गया आपका, D is studying there. Done, okay. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which one of the following statement is correct. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? देखिए engineering college is located in Assam, पहले इंजीनियरिंग कॉलेज देखते हैं, this is the engineering college and this is located in Assam, so this statement is correct. तो ये स्टेटमेंट आपके बच्चे करेक्ट हो गए, यहीं पे आपका आंसर आ गया है। चलो जी बाकी देख लेते हैं, बाकी क्या है, city Q is situated in Assam, Q जो है सिटी क्यू है आसाम के अंदर, गलत है, ये आपका केरला के अंदर है, ठीक है। C studying in Kerala, no, C is not studying in Kerala, C is studying in Rajasthan, तो ये भी आपके पास में रॉन्ग है। उसके बाद B studying in Gujarat, B is A is studying in Gujarat, not B studying in Gujarat, तो ये भी आपके पास में बच्चे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। क्लियर है? तो देखिए बच्चे जो पजल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिस के लिए आप बहुत सारी पजल्स के ऊपर प्रैक्टिस कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम आपके लिए दो या तीन पजल्स लेके आएंगे, सो that आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। क्लियर है? ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.